Welcome back learners. आइए आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि डेटाबेस कैसे क्रिएट करते हैं, उसको शो कैसे करते हैं और टेबल्स में कंस्ट्रेंट कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले हम लॉगिन कर लेंगे क्योंकि डेटाबेस पे आपको एसक्यूएल पे काम करने के लिए लॉगिन करना पड़ेगा। तो ये पासवर्ड मैंने पुट कर दिया है यहाँ पे और फिर एंटर प्रेस करेंगे। नेक्स्ट लाइन पे जाके अब मुझे सारे DATABASES अपने सिस्टम में जो है उनको देखना है, तो मैं लिखूँगा शो DATABASES और सेमी कॉलन लगा दूँगा। एंटर दबाते ही मेरे सामने DATABASES आ गए हैं। तो मेरे सिस्टम पे 8 DATABASES हैं, आपके सिस्टम पे जो भी डेटाबेस हैं यहाँ लिस्ट कर जाएंगे। डेटाबेस को यूज़ करने के लिए हमें यूज़ डेटाबेस का नाम ये कमांड लिखनी पड़ेगी। तो देखिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ यूज़ और उस डेटाबेस का नाम, तो यूनिवर्सिटी मेरा डेटाबेस का नाम है, तो मैं लिखूँगा यूज़ यूनिवर्सिटी और सेमी कॉलन और एंटर दबाऊँगा। जैसे ही एंटर दबाऊँगा यहाँ लिखा हुआ आ जाएगा डेटाबेस चेंज। इसका मतलब अब मेरा डेटाबेस यूनिवर्सिटी हो गया है। अब हम इस डेटाबेस में टेबल क्रिएट करेंगे। तो आपको पता है टेबल क्रिएट करने का फॉर्मेट क्या होता है। हम लिखेंगे क्रिएट टेबल, टेबल का नाम मैंने लिख दिया स्टूडेंट्स। नेक्स्ट लाइन पे जाएंगे, ओपनिंग ब्रैकेट और फिर नेक्स्ट लाइन पे जाके हम लिखेंगे पहले कॉलम का नाम जो कि नेम है, उसका वेर कैर डेटा टाइप मैंने ले लिया है। फिर सेकंड कॉलम हम यहाँ पे लिखेंगे, उसका नाम मैंने दे दिया एनरोलमेंट नंबर और उसका डेटा टाइप मैंने दे दिया इंटीजर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, और कॉमा लगाएंगे और फिर थर्ड कॉलम टेबल का बनाएंगे। तो थर्ड कॉलम टेबल का नाम मैंने दे दिया कोर्स नेम और कोर्स नेम को हम क्या करेंगे, वेर कैर लगाएंगे एज अ डेटा टाइप। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कोर्स मैंने लिख दिया, फिर वेर कैर और उसके अंदर साइज़, और नेक्स्ट लाइन पे जाएंगे, फिर हम लिखेंगे नेक्स्ट कॉलम का नाम जो कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ परसेंटेज, और फिर क्योंकि परसेंटेज हमारा इंटीजर में होता है तो हम यहाँ पे इंट लिखेंगे और फिर कॉमा लगाएंगे। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट लाइन पे जाएंगे और नेक्स्ट कॉलम जो हमें टेबल में पुट करना है उसका नाम पुट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने नाम पुट कर दिया स्टेट्स। तो स्टूडेंट जिस स्टेट से है तो उसका नाम आएगा यहाँ पे स्टेट का, और उसका डेटा टाइप लिख लिया वेरिएबल कैरेक्टर वेरकार। फिर एंड में सेमी कॉलन लगाएंगे वेरकार के बाद और एंटर दबाएंगे। नेक्स्ट लाइन पे जाके हम जो है टेबल को क्लोज़ करेंगे और फिर सेमी कॉलन लगा देंगे। और सेमी कॉलन लगाने के बाद एंटर जैसे ही दबाएंगे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा that query okay zero row affected. इसका मतलब है आपके टेबल तो बन गई है लेकिन उसके अंदर अभी कोई भी डेटा नहीं है, सिर्फ आपने कॉलम का नाम दिया है। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं कि डेटा है या नहीं। तो उसके लिए हम लिखेंगे सिलेक्ट स्टार, स्टार का मतलब है सारे कॉलम सेलेक्ट करो फ्रॉम टेबल का नाम। तो देखिए यहाँ लिखा आ रहा है एम्प्टी एम्प्टी सेट, इसका मतलब है टेबल के अंदर जो भी कॉलम आपने बनाए हैं वो सिर्फ कॉलम के नाम आपने दिए हैं, उसमें कोई भी डेटा नहीं है। तो डेटा देने के लिए हम नेक्स्ट कमांड लिखेंगे और नेक्स्ट कमांड का नाम है insert command.
तो इंसर्ट कमांड आप देख सकते हैं कि डेटा को टेबल में इंसर्ट करने के लिए यूज़ होती है। तो उसका सिंटैक्स इस तरीके से है, इंसर्ट इनटू और अब हम टेबल का नाम लिखेंगे। तो हमने टेबल यहाँ पे बनाई है ऊपर, उसका नाम है स्टूडेंट्स और फिर नेक्स्ट लाइन पे लिखेंगे वैल्यूज़ और ब्रैकेट के अंदर हम क्या करेंगे, उन वैल्यूज़ के नाम देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पहला मैंने जो नाम कॉलम का नाम है वो है नेम, तो यहाँ पे मैंने नेम दे दिया रॉय। फिर दूसरा कॉलम का नाम है ईमेल एनरोलमेंट नंबर, तो एनरोलमेंट नंबर दे दिया। फिर उसके बाद है आपका कोर्स का नाम, तो मैंने नेक्स्ट कोर्स का नाम दे दिया। फिर उसके बाद नेक्स्ट कॉलम है परसेंटेज, तो परसेंटेज की वैल्यू मैंने दे दी। फिर उसके बाद है आपका स्टेट, तो स्टेट में किस स्टेट से वो बच्चा है उसका नाम आपको देना है। तो कॉमा लगा के अब देखिए यहाँ पे मैं स्टेट का नाम दे रहा हूँ, जैसे वो मुंबई से है या गोवा से है या बेंगलुरु से है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया मुंबई। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बिहार लिख दिया, सॉरी, तो बिहार, और इसको क्लोज़ कर दूंगा और सेमी कॉलन लगा के जैसे ही मैं एंटर दबाऊंगा लिखा आ जाएगा query okay one row affected. इसका मतलब है ऊपर आपने जो डेटा इंसर्ट कमांड में पुट किया है वो अब टेबल में इंसर्ट हो गया है। अब उसको चेक करना है कि डेटा है या नहीं, तो हम सिलेक्ट कमांड लगाएंगे, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल का नाम, और जैसे ही सेमी कॉलन लगा के एंटर दबाएंगे आप देख सकते हो ये पूरी टेबल बन के आपके सामने आ गई है। चलिए और डेटा इंसर्ट करके देखते हैं। तो उसके लिए फिर से इंसर्ट कमांड मुझे लगानी पड़ेगी। आप देख सकते हैं इंसर्ट इनटू स्टूडेंट मैंने किया और वैल्यूज़ पुट करी और फिर लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पे query okay one row affected. तो देखिए नीचे एक और रो आ गई है। फिर से मैं नीचे गया एक और, और मैंने एक और इंसर्ट कमांड लगाई और आप देख सकते हैं वैल्यूज़ पास करी है यहाँ पे जैसे ऊपर करी थी, और फिर से अब हम ओके वन रो अफेक्टेड लिखा हुआ आ रहा है। तो मैं फिर से चेक करूँगा कि थर्ड मेरा रो आ रहा है या नहीं, तो मैं लिखूंगा सिलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल का नाम, तो टेबल का नाम स्टूडेंट है यहाँ पे और सेमी कॉलन। तो आप देख सकते हैं तीन रिकॉर्ड आ गए मेरे सामने। तो चलिए एक और हम रिकॉर्ड ऐड करके देखते हैं। तो उसके लिए फिर से मुझे इंसर्ट कमांड लगानी है। देखिए आपने यहाँ पे मैंने इंसर्ट कमांड लगा दी, इंसर्ट इनटू टेबल का नाम, वैल्यूज़ और ब्रैकेट के अंदर वैल्यूज़ पास कर दी और सेमी कॉलन लगा के एंटर दबाया तो मैं आप देख सकते हैं कि फिर से मुझे सिलेक्ट कमांड मैंने लगाई और डेटा फिर से रिफ्लेक्ट हो रहा है स्क्रीन पे। तो सिलेक्ट कमांड डेटा को दिखाने के लिए होता है या वैल्यूज़ को फेच करने के लिए होता है। तो आप देख सकते हैं मैंने चार रिकॉर्ड यहाँ पे रो वाइज मैंने स्टोर कर दिए हैं। तो अब आगे चलते हैं और नेक्स्ट कमांड देखते हैं। तो अब हम ऊपर जो टेबल हमारे सामने है उसमें से हम जो कोर्स वाला कॉलम है, आप देख सकते हैं वहाँ पे कोर्स का कॉलम बना हुआ है, उस कॉलम को मुझे फेच करना है इस पूरी टेबल से। मतलब मैं वो कॉलम चाहता हूँ निकाल के उसे अलग स्टोर कर दूँ, तो उसके लिए मैं कमांड लिखूँगा सिलेक्ट और फिर उस कॉलम का नाम जो कि कॉलम मुझे फेच करना है, तो कॉलम का नाम मैंने लिख दिया कोर्स। फिर नेक्स्ट लाइन पे जाके मैं लिखूँगा फ्रॉम और फिर टेबल का नाम। तो टेबल का नाम है स्टूडेंट्स। तो आप देख सकते हैं फ्रॉम के बाद मैंने टेबल का नाम लिखा है और फिर सेमी कॉलन लगाऊंगा। तो जैसे सेमी कॉलन लगा के एंटर दबाऊंगा आपके सामने पूरा कोर्स का कॉलम आ जाएगा। तो देखिए आपके सामने ये कोर्स का पूरा कॉलम आ गया है ऊपर जो टेबल है उसमें से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं M C A value course में से निकाल के आपको दिखाता हूँ। तो कोर्स वाले कॉलम से अगर मुझे एम सी ए वैल्यू से फेच करनी है तो मैं क्या लिखूँगा, उसके लिए मैं टाइप करूँगा सिलेक्ट कॉलम का नाम कोर्स, फिर नेक्स्ट लाइन पे जाके लिखूँगा फ्रॉम और फिर आगे टेबल का नाम स्टूडेंट्स, और नेक्स्ट लाइन पे जाके फिर मैं लिखूँगा where, W H E R E where, और फिर कंडीशन। तो कंडीशन में मैं लिखूँगा where course equal to M C A. तो कोर्स मतलब उस कॉलम का नाम इक्वल टू वो वैल्यू। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टेबल में को एम सी ए जो वैल्यू है वो कोर्स कॉलम में है, तो मैं लिखूँगा course equal to M C A. M C A लिखने के बाद मैं सेमी कॉलन लगाऊंगा और फिर एंटर दबा दूंगा। तो जैसे ही मैं एंटर दबाऊंगा तो आपके सामने वो कॉलम आ जाएगा जिसमें कोर्स की वैल्यू एम सी ए है। तो देखिए यहाँ पे अभी भी मैं लिख रहा हूँ सेमी कॉलन मैंने लगा दिया है और एंटर दबाऊंगा तो आप देखिए कोर्स नाम का कॉलम आ गया है जिसमें स्पेसिफिक वैल्यू एम सी ए है। तो हम क्या करते हैं, हम सेलेक्ट कमांड के थ्रू एक स्पेसिफिक वैल्यू भी फेच कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि टेबल में सारे कॉलम्स कैसे सिलेक्ट करते हैं, उनके नाम देके या कुछ कॉलम्स के नाम हम देके देखेंगे कि कैसे सिलेक्ट किए जाते हैं और कोई भी स्पेसिफिक वैल्यू कैसे हम निकालते हैं। तो हम उसके लिए हम लिखेंगे सेलेक्ट कमांड। तो लिखेंगे सिलेक्ट पहले कॉलम का नाम जो कि मैंने लिखा कोर्स कॉमा, दूसरे कॉलम का नाम मैंने लिखा नेम कॉमा, फिर तीसरे कॉलम का नाम मैंने लिखा रोल नंबर कॉमा, और लास्ट कॉलम जो इसमें से मैं चाह रहा हूँ ऊपर टेबल में से वो है स्टेट। तो आप देख सकते हैं मैंने लिख दिया यहाँ पे स्टेट। फिर हम नेक्स्ट लाइन पे जाएंगे और लिखेंगे फ्रॉम और फिर टेबल का नाम। तो टेबल का नाम यहाँ पे है स्टूडेंट्स। अब मुझे स्पेसिफिक वैल्यू चाहिए तो इसलिए मैं नेक्स्ट लाइन पे जाऊँगा और लिखूँगा where, W H E R E where, where और फिर उस कॉलम का नाम जो कि मुझे चाहिए, तो where course C O U R S E is equal to M C A. तो जहाँ पे जिस कॉलम पे course equal to M C A है उनके वो क्या दिखा देगा आपको, सिलेक्ट के बाद जो भी कॉलम्स के नाम आपने दिए हैं वो दिखा देगा। तो देखिए आ गया कोर्स, नेम, एनरोलमेंट नंबर और स्टेट। तो यहाँ पे इससे हमें ये पता लगता है कि सिलेक्ट कमांड से हम एक से ज़्यादा कॉलम को फेच कर सकते हैं और कोई स्पेसिफिक वैल्यू भी फेच कर सकते हैं। नेक्स्ट कमांड में हम सीखेंगे कि टेबल के कोई भी दो कॉलम्स को हम कैसे फेच करते हैं। तो उसके लिए हम लिखेंगे सिलेक्ट कॉलम का नाम, तो यहाँ पे मैंने लिया कोर्स कॉमा परसेंटेज, तो ये दो कॉलम्स मुझे इस टेबल पे से चाहिए। नेक्स्ट लाइन पे जाके लिखेंगे फ्रॉम और उस टेबल का नाम, तो टेबल का नाम यहाँ पे है स्टूडेंट्स, और सेमी कॉलन अगर लगाएंगे तो ये पूरे के पूरे कॉलम आ जाएंगे। लेकिन अगर मुझे कोई स्पेसिफिक कंडीशन चाहिए तो मैं where clause लगा दूंगा। तो स्पेसिफिक कंडीशन के लिए मैंने लिखा वेयर। अब मैं चाहता हूँ परसेंटेज जिसकी एट्टी से ज़्यादा है उसके ही मार्क यहाँ पे नेम और परसेंटेज आए, तो मैं लिखा वेयर परसेंटेज ग्रेटर देन 80, तो जिसकी परसेंटेज ग्रेटर देन 80 है उसके ही यहाँ पे क्या आए, नेम और परसेंटेज आए। तो मैंने जैसे ही ये लिखा वेयर परसेंटेज ग्रेटर देन 80 और सेमी कॉलन लगा के एंटर दबाया तो आपके सामने आप देख सकते हो वही कॉलम्स आए हैं और नेम वही आए हैं परसेंटेज की वैल्यू के साथ जिनका 80 से ज़्यादा है। अब आगे बढ़ते हैं और हम फिर से जो टेबल हमने बनाई है उसमें से कोई भी एक कॉलम फेच करके आपको दिखाते हैं। तो मैंने टेबल को यहाँ पे डिस्प्ले करने के लिए लिखा सिलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल का नाम, तो सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट्स। तो जैसे ही मैं लिख के एंटर दबाऊंगा तो ये टेबल जो मैंने पहले बनाई थी ये आ गई है। अब आप देख सकते हैं मुझे इसमें से इस टेबल में से लास्ट कॉलम चाहिए। उसके लिए मैंने लिखा सिलेक्ट स्टेट्स फ्रॉम टेबल का नाम, तो टेबल का नाम यहाँ पे क्या है, स्टूडेंट्स। तो जैसे ही मैं select states from students semicolon लगा के एंटर दबाऊंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा का पूरा कॉलम आ गया है किसका, स्टेट्स का। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्टेट्स वाले कॉलम का जो डेटा है उसको हम सॉर्ट कैसे कर सकते हैं। तो सॉर्ट के लिए मुझे असेंडिंग या डिसेंडिंग कीवर्ड यूज़ करना पड़ेगा और जो उसके लिए जो क्लॉज है वो order by clause है। तो चलिए हम कैसे लिखते हैं उसको दिखाता हूँ मैं आपको। सबसे पहले हम लिखेंगे सिलेक्ट, फिर उस कॉलम का नाम, फिर नेक्स्ट लाइन पे जाएंगे लिखेंगे फ्रॉम और उस टेबल का नाम, तो टेबल का नाम है स्टूडेंट्स। फिर हम नेक्स्ट लाइन पे जाएंगे और लिखेंगे order by, तो ये order by वो क्लॉज है जो कि आपके डेटा को कॉलम में सॉर्ट करेगा। फिर कॉलम का नाम, फिर और उसके बाद लिखेंगे ए एस सी और सेमी कॉलन लगा देंगे। तो देखिए जितना भी डेटा आपका स्टेट के कॉलम में है वो असेंडिंग ऑर्डर में आ गया, तो ए एस सी आपका असेंडिंग ऑर्डर के लिए होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम स्टेट्स वाले कॉलम के डेटा को डिसेंडिंग ऑर्डर में कैसे हम उसे सॉर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए हम लिखेंगे सिलेक्ट, फिर कॉलम का नाम स्टेट्स फ्रॉम टेबल का नाम students, order by, next line पे हम लिखेंगे order by स्पेस कॉलम का नाम जो है स्टेट्स और फिर डी ई एस सी। तो डी ई एस सी जो है वो है डिसेंडिंग और फिर सेमी कॉलन। तो डी ई एस सी लिखने के बाद सेमी कॉलन आप लिखोगे, टाइप करोगे और उसके बाद एंटर दबा दोगे। जब आप एंटर दबा दोगे तो स्टेट्स वाला जो कॉलम है उसके अंदर जो डेटा है वो आपका डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट होके आ जाएगा। फिर हम।